प्यारे बच्चों आपके अपने अनु एजुकेशनल वीडियो चैनल में आपका स्वागत है तो इसके पहले हम लोगोंने इंग्लिस रीडर क्लास एट का लेशन फोर जिसका नाम है विजिट टू कैम्बरिज इसके एक पार्ट के बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं एक पार्ट का हम लोग अनुवाद हिंदी अनुवाद देख चुके हैं अब जो बचा हुआ पार्ट है उसका हम हिंदी अनुवाद देखेंगे यहां से हम लोग पढ़ेंगे यहां से हम लोग शुरू करेंगे पढ़ना इस इंटिग्रेटिंग बाड़ी वाज च्वाइस तो शूर्ली शूर्ली मने निश्चित रूप से आई वांटेड टू से यह लेखक कह रहा है कि मैं वांटेड मने चाहता था तू से मने कहना निश्चित रूप से मैं कहना चाहता था लिविंग क्रियेटिवली लिविंग मने जीना क्रियेटिवली मने रशनात्मक रूप से विद मने शाथ रियल्टी मने सच्चाई His माने अपनी Disintegrating माने बिगटित हो रहे Body माने शरीर बिगटित या च्छाए हो रहे शरीर वाज माने था और च्वाइस माने विकल तो निश्चित रूप से मैं कहना चाहता था किस से Stephen Hawking से कि उनके बिगटित हो रहे शरीर की सच्चाई के साथ रशनात्मक रूप से जीना जो है एक बिकल्ब था उनके लिए किसके लिए Stephen Hawking के लिए But लेकिन I kept quiet लेकिन I mean I kept quiet मैंने चुप रहा लेकिन मैं चुप रहा क्योंकी Because क्योंकी I felt guilty Every time I spoke to him Forcing him to respond मैं क्योंकी लेकिन मैं जो है चुप रहा क्योंकी मैं जो है felt मने अनभो किया Guilty मने दोसी मैं मैंने दोसी अनभो किया Every time मने हर शमय हर शमय मैंने दोसी अनभो किया कब कब जब जब मैंने जो है I spoke to him जब जब मैंने उनसे बात किया a human Force मैंने बात करते थे उनको उत्तर देने के लिए क्योंकी वो उत्तर नहीं दे पाते तो वो जो है computer के जरीए उत्तर देते थे तो इसलिए हम बाद करते थे उनको उत्तर देने के लिए इसलिए हम जो है दोसी अन्भो करते थे हर शम उनसे जो है जब भी मैं बोलता था यह लेखा कह रहा है then there there he was tapping at the little switch in his hand trying to find the words on his computer with the only bit of movement left to him his long pale fingers कह रहा है कि there माने वहां he माने वह वाज माने थे tapping माने दबा रहे थे at the little little switch मतलब छोटे switch को in his hand अपने हाथ में little माने छोटा switch माने switch his माने अपने hand माने हाथ में trying माने कोईस कर रहे कोईस करना और to find माने पाने के लिए पाना और words माने शब्दों को on माने पर his माने अपने computer माने computer पर with माने shaft only माने केवल bit माने थोड़ा bit of movement माने थोड़ी गती और left माने बची हुई तुहिम मने उनके पास हिज मने अपने लांग मने लंबी पेल मने पीली फिंगल्स मने अंगुलिया तो वहाँ वह अपने हाथ में छोटे से स्विच को दबा रहे थे और अपने कम्प्यूटर पर शब्दों को खोजने की कोशिस करते हुए अपने हाथ में छोटे से स्विच को दबा रहे थे कौन? Stephen Hawking कैसे दबा रहे थे? केवल उनके पास तुहिम मने उनके पास टुहिम मने उनके पास लेप्ट मने बचे हुए बिट ओप मुमेंट मने थोड़ी सी जो गती बची हुई थी ऐसे तो उनके सरीर में कोई हरकत नहीं होती थी लेकिन जो थोड़ी बहुत उनके पास जो है जो moment जो गती जो है उनके सरीर में बची हुई थी उसके साथ और अपनी लंबी पीली अंगुलियों के साथ वो जो है कम्प्यूटर पर शब्दों को खोजने की कोशिस करते हुए अपने हाथ में छोटे स्विच को दबा रहे थे इस्टीफन हौकिम तो आगे देखते हैं हम लोग एबरी सो आफेन हीज आइज उड्ड सट इन फ्रस्ट्रेटेड और एगझास्टन फ्रस्टेट एगझास्टन इबरी शो आफेन मने बार बार हीज आइज ने उनकी आखें उड्ड सट मने बंद होना इन फ्रस्ट्रेटेड मने निराशा में और एक जासन मने थकावट निराशा और थकावट में उनकी आखें बार बार बंद हो जाती थी and sitting opposite, I could feel his anguish, the mind burnt with thoughts that came out in frozen phrases and sentences stiff as corpses and sitting मने बैठे हुए, opposite मने शामने, him मने उनके, I मने मैं, could मने शका, feel मने अनभो करना his मने उनके, inguse मने बेदना को, पीड़ा को, मानसिक पीड़ा को और उनके सामने बैठे हुए, मैं, मैंने उनकी बेदना को, उनकी मानसिक बेदना को अनभो किया उनका जो mind था, वो beyond भरा हुआ था, with thoughts, विचारों से विचारों से लबालब भरा हुआ था उनका माइंड थोट्स मने विचार तो डैट जो कीम आउट बाहर आते थे इन फ्रोजन फ्रेज़ फ्रोजन मने जमे हुए फ्रेज़ मने वाक्यांस के रूप में और सेंटेंसे इस्टिफ और कथोर एक तरह से जो है यह कठोर वाक्त एक लास की तरह कठोर वाक्त के और जमे हुए वाक्यांस बाहर आते थे मतलब बाहर आने बड़ी कठिनाई होती थी यह कहने का मतलब है को बोल तो पाते नहीं थे तो उनका माइंड तो विचारों से भरा रहता था लेकिन उस विचार को प्रकट नहीं कर पात प्रकत नहीं कर पाते थे वह उसी तरह जैसे जमे हुए वह वाक्यांस होते हैं रहाँ फिसकी तरह एक लास की जो है या माइन्ड जो है विचारों से भरा हुआ था यह स्टीफन होकिंग के विश्य में बात हो रही है अब हम लोग आगे पढ़ेंगे इसको एक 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 लाट आफ पीपल seem to think that disabled people are chronically unhappy, I said I know that is not true myself, are you often laughing inside? अब लेखक कह रहा है, Stephen Hawking से कि a lot of people, a lot of मने बहुत से people मने लोग, बहुत से लोग seem to think मने सोचते हैं that मने की, disabled मने बिकलांग people मने लोग बिकलांग लोग, आर होते हैं, chronically मने लंबे समय से unhappy, मतलब दुखी होते हैं I said मने मैंने कहा तो लेखक कह रहा है कि मैंने कहा कि Stephen Hawking से कि बहुत से लोग सोचते हैं कि बिकलांग व्यक्ति जो है लंबे समय से दुखी होते हैं फिर I know that is not true myself लेखक कह रहा है कि मैं जानता हूँ कि यह बात जो है बिलकुल सही नहीं है और are you often laughing inside लेखक फिर कह रहा है क्या आप जो है अंदर ही अंदर inside मने अंदर अंदर ही अंदर laughing मने हस रहे हैं क्या आप जो है अंदर ही अंदर हस रहे हैं इस बात से इस्टीफन होकिन से पूषता है लेखक तो इस्टीफन होकिन बोलते हैं कि about three minutes later he responded लगभग about मने लगभग three मने तीन मिनट मने लेटर मने बाद लगभग तीन मिनट बाद जो है इस्टीफन होकिन जो है responded मने उत्तर देते हैं क्या उत्तर देते हैं कि I find it amusing when people patronize me मैं find माने पाता हूँ it माने इसे amusing माने आनन दायक रोचक जब जो है people माने लोग patronize माने मेरी help करते हैं me माने मेरी help करते हैं मुझे सहान भूत दिखाते हैं तो मैं जो है अनन दायक पाता हूँ अपने आपको महशूश करता हूँ जब लोग जो है मेरी शाहता करते हैं या मुझे जो है शहान भूत दिखाते हैं आगे हम लोग पढ़ेंगे इसको and do you find it annoying when someone like me comes and disturbs you in your work लेखा कहता है और क्या तुम you मने तुम fine मने पाते हो annoying मने क्रोध में रहते हो जाता है और आपको आपके काम में परिशान करता है डिस्टर्ब करता है तो उत्तर मिलता है कि the answer flashed yes उत्तर चमक जाता है flashed मने चमक जाना तो और चमक के क्या होता है यस का उत्तर मिलता है चमकता क्यों है क्योंकि Stephen Hawking मुझ से तो बोलते नहीं है और वो computer पे दबाते हैं तो वहाँ yes निकलता है तो वो चमक के साथ computer में दिख जाता है तो then तब he smiled his one way smile तब then मने तब he smiled मुश्कुराय है his one way smile अपने एक तरफा मुश्कुराहट के साथ वो मुश्कुराय है तो क्यों क्योंकि वो जो है लकवागरशित थे तो एक साइड उनका सही था उसी तरफ से वो मुश्कुराय है and I knew और मैं जानता था कि without being sentimental or silly और मैं जानता थे कि वह जो है बिना without माने बिना being माने हुए sentimental माने भावग और silly माने मुर्खतापूल बिना मुर्खतापूल और भावग हुए जो है मैं जानता था कि उन्होंने जो है वो मुश्कुराय उन्होंने उत्तर दिया यस उन्होंने क्या उत्तर दिया beautiful man in the world यही कारण था कि उन्होंने भिना भाव कुए ऐस बोला यही कारण से मैं जो है उनको देख रहा था किस रूप में देख रहा था in the world, मतलब world माने सनसार, world माने सनसार, सनसार में the most beautiful, the most माने सबसे इदिक beautiful माने सुन्दर, मैं माने भ्यक्तियों के रूप में, मैं उन्हें जो है सबसे सुन्दर व्यक्तियों के रूप में देख रहा था ही कारण था कि मैं उनको सबसे सुन्दर व्यक्तियों के रूप में संसार में सबसे सुन्दर व्यक्तियों के रूप में जो है मैं उन्हें देख रहा था आगे देखते हैं लोग A first glimpse of him is shocking because he is like a steel photograph as if all those pictures of him in magazines and newspapers have turned three-dimensional A first glimpse of him is shocking because he is like a steel photograph because he is a steel photograph, like a type of photograph, like a type of photograph He is a steel photograph, like a type of photograph in magazines and newspapers have turned three-dimensional three-dimensional, three-dimensional, three-dimensional picture three-dimensional, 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 उसमें जो है उनको जो है यह लंबाई चवडाई उचाई तीनो दिख रही थी उनकी अब आगे हम लोग दिखते हैं Then you see the head twisted sideways into a slump The torso shrunk inside the pale blue salt The vested legs you look at his eyes which can speak Still and they are saying something huge and urgent It is hard to tell what Then you see the head twisted कि उनका जो सीर था, वो twisted था मुडा हुआ जो उनका सीर था वो sideways into a slump उनके कंधे पर ऐसे जो है ऐसे मुडा हुआ था sideways उनके कंधे पर उनका सीर ऐसे मुडा हुआ ऐसे तीका हुआ था हद तोर्सो, तोर्सो मने धड़, सिर के नीचे का ये धड़ तोर्सो, shrunk मने शिकुडा हुआ था inside मने अंदर the pale blue salt pale मने पीला, blue मने नीला salt मने salt पीले, नीले, सल्ड के अंदर उनका धड़ जो है शिकुडा हुआ था और उनका जो head था, मुडा हुआ वो जो है कंधे पर लटका हुआ था और the vested legs, उनके पैर जो है खराब हो गए थे you look at his eyes आप जो है उनकी आखों की तरब जो है देख सकते देखते हैं जब जो है तो which can speak still ऐसा महसूस होता है कि वो बोल सकती उनकी आखें जो है बोल सकती है and they are saying something huge or way मने उनकी आखें are saying मने कह रही है something मने कुछ huge मने बड़ा कुछ बड़ी बात कह रही हूं and urgent मने आवशक अति आवशक और बड़ी बातें उनकी आखें कह रही है it is hard to tell यह बताना कथिन था what कि क्या कर रही है जो उनकी आखें कह रही थी वो चीज बताना कथिन था but you you are shaken because you have seen something you never thought could be seen लेकिन you are shaken आप but you are shaken but you are shaken मतलब कि आप हिल गए है because क्योंकि you have seen something आपने कुछ something माने कुछ कुछ ऐसा देखा है have seen माने देखा है कि जो you never thought जिसे आप never माने कभी नहीं thought माने सोचते थे जिसे आप जो है कभी नहीं सोच सकते थे कि could be seen हम देखेंगे ऐसी चीज देखेंगे ऐसा आप कभी सोच नहीं सकते थे वह इसी चीज आपने देख लिया है इसलिए आप जो है हिल गए है कहने के मतलब कि ऐसा व्यक्ति देखा कि जिसके जो है सीर एकदम twisted है मुड़े है मुड़े तुड़े है और जिनका जो है पैर खराब हो गया है और जिनका धाल एकदम शिकुडा हुआ है सल्ट में तो ऐसा व्यक्ति देख करके हर आदमी हिल जाएगा जो है तो ऐसा हम कभी सोच नहीं सकते थे सपने में भी कि हम ऐसे व्यक्ति को देखेंगे तो इसलिए आप हिल गए अगे देखते हैं हम लोग What do you think is the best thing about being disabled I had asked him earlier लेख़ब कह रहा है कि मैंने Stephen Hawking से पहले ही पहले ही अलियर माने पहले ही उनसे पूछ लिया था कि what मने you think आप क्या सोचते हैं is the best सबसे अच्छा अच्छी think मने चीज सबसे अच्छी चीज about मने बारे में being disabled विकलांग होने के बारे में तो मैंने पहले ही उनसे पूछ लिया था कि विकलांग होने के बारे में सबसे अच्छी चीज आपको क्या लगती है तो उन्होंने क्या बताया उन्होंने बताया कि I don't think there is anything good about being disabled I don't think मैं नहीं समझता हूं कि कोई भी चीज जो है अच्छी है disabled विकलांग होने में कोई बात अच्छी है ऐसा मैं नहीं समझता हूं मतलब कोई चीज अच्छी नहीं है उसमें विकलांग होना कोई अच्छी बात नहीं है I think अब लेखक कहता है कि मैं समझता हूं I said मतलब लेखक ने कहा कि मैं समझता हूं कि You do discover how much kindness there is in the world तो kindness मने दयालूता तो you do discover मने आपको पता चलता हूं how much मने कितनी kindness मने दयालूता in the world मने संसार में इस मने है तो आपको इससे पता चल जाता है कि कितनी दयालूता इस संसार में है विकलांग हूने में ये पता चलता है यस हां he said उन्होंने कहा कि हां it was a disadvantage of his wise synthesizer that it could convey no inflection no sets or tone and I could not tell how into enthusiastically तो कह रहा है कि हां he said उन्होंने कहा कि हां कौन कहा Stephen Hawking Hawking ने तो it was यह था a disadvantage of his wise synthesizer जो उनका wise आवाज का जो synthesizer था मतलब computer में जो लगा हुआ था उसमें कमी थी disadvantage थी कमी थी key that key it could convey no inflection यह जो है इसमें कोई उतार चड़ाओ नहीं था inflection नहीं था inflection में उतार चड़ाओ और no sets न कोई भाव था our tone न कोई tone था मतलब उनकी आवाज का जो tone भाव उतार चड़ा होता है इस wise से जो है हमको computer की wise से कुछ पता नहीं चल पा रहा था क्योंकि computer सिर्फ yes लिख देता था तो उसे पता नहीं चल पाता था and or I could not tell how enthusiastically or I could not tell मैं बता सकता हूँ मैं नहीं बता सकता हूँ how मने कितना enthusiastically मने उत्साह उत्साह पुर्वक आगे देखते हैं हम लोग उत्साह पुर्वक स्विकार किए उत्साह कितना से उत्साह से मेरे साथ मेरी बात को यह मैं नहीं समझ पा रहा था उसाह पूर्वा कितना और इसे तो yes लिख दिये थे तो मैं समझ गया था कि जो है वो मेरी बात से सहमत है बाकि उनके उतार चड़ाओ भाव को मैं समझ नहीं पाया तो every time I shifted in my chair or turned my wrist to watch the time I wanted to make every one of our 30 minutes count I felt a huge relief and exhilaration in the possibilities of my body तो हर शमय, every time मैंने हर शमय I shifted in my chair जब भी मैं जो है अपनी chair में इदर उदर shift होता था तो और मैं जो है अपनी घड़ी को में time देखता था कि और I मैं मैं wanted मैं चाहता था to make every one of our 30 minutes अपने जो 30 minutes मुझे मिले थे उनसे बात करने के लिए उसमें से प्रते 1 minute मैं जो है कीमती बनाना चाहता था तो I felt a huge relief अब मैंने जो है बहुत बड़ा जो है आराम महशूस किया और exhilaration मने आनन्द आराम और आनन्द महशूस किया जितना मेरी body, मेरा शरीर जो है अनुभो कर शकता था possibility थी मेरे सरीर की संभावना थी उतना मेरे सरीर ने आराम जो है और आनन्द महशूस किया How little it mattered then that I would never walk or even stand तब लेखक कह रहा है इसके बाद लेखक कह रहा है कि लेखक कह रहा है कि How little कितना छोटा it mattered यह मामला था कितना छोटा तब that कि I would never walk, never माने कभी नहीं वाक माने मैं तहल सकता हूँ और even stand और खड़ा हो सकता हूँ जब मैं Stephen Hawking से मिला तब उनसे मिलने के बाद मुझे लगा कि मेरा मामला तो बहुत छोटा है कि मैं जो है खड़ा नहीं हो सकता हूँ और मैं जो है टहल नहीं सकता हूँ तो मुझे जो है यह छोटी बात लगने लगी अपनी तो I told him how he had been an inspiration beyond cliche for me and surely for others did that thought help him और अब लेखक कह रहा है कि I told I मने मैंने told मने बताया ही मने उन्हें how मने की कैसे he had been an inspiration inspiration मने प्रेड़ा दायक वह हम लोग के लिए प्रेड़ा दायक रहे हमारे लिए beyond cliche for me मेरे लिए प्रेड़ा दायक रहे and or surely मने निश्चित रूप से for others मने दूसरों के लिए भी वो मेरे लिए और दूसरों के लिए भी प्रेड़ा दायक रहे तो did that thought help him मैंने उन्हें से पूछा कि क्या यह बिचार जो है मेरा आपकी सहायता करशकता है आपके लिए सहायक है तो उन्होंने क्या उत्तर दिया उन्होंने उत्तर दिया कि no नहीं he said उन्होंने कहा कि नहीं and I thought how foolish I was to ask उन्होंने कहा नहीं और फिर बाद में मैंने जो है सोचा I thought मने मैंने सोचा how मने कितना foolish मने मुर्खता पूल बात I was to ask मैंने उन्होंसे कही थी कितनी मुर्खता पूल बात मुझे ऐसी बात उन्होंसे नहीं कहनी चाहिये थी when your body is a claustrophobic room and the walls are growing narrower day by day it does not do much good to know that there are people outside smiling with admiration to see you breathing still अब वही बात फिर लेखक कह रहा है यहां पे कि हम कितनी मुर्खता पूल बात उनसे पूछ लिये थे क्यों क्योंकि जब उनका सरीर जो है उनका सरीर दिन प्रदिन जो है छोटा होता जा रहा है उसी को लेखक जो है कि कमरे को रूप में वडन कर रहा है यहां पे कह रहा है लेखक कि ऐक बंद कमरे की तरह हो जहां डर लग रहा हो कापी समय से बंद कमरा और कमरे की जो दिवारे वह जो है growing मने हो रही है narrower मने चोटी day by day मने प्रतिदिन प्रतिदिन चोटी जा रही है तो इट ड़ures do much good much मने अधी good मने अच्छा to never मने जान करके that key there are people लोग जो है आउटसाइड माने बाहर की लोग स्माइलिंग माने मुस्कुरा रहे हैं बिद माने साथ एड्मिरेशन माने प्रसंसा करके जो है तो सी यू आपको देखके व्रीधिंग स्टील माने जीवित सास लेते हुए तो कह रहा है कि जो है यह जो है अधिक अच्छा नहीं लगता है तो जानकर की जो है लोग बाहर की लोग जो है मुस्कुरा रहे हैं आपकी प्रसंसा करके कि आप जो है जीवित Is there any advice you can give disabled people? Something that might help make life better तो Is there any advice? अब लेखक पूछ रहा है इनसे कि जो है क्या क्या आप कोई Stephen Hawking से पूछ रहा है यह नी माने कोई advice माने सलाह आप कोई सलाह देंगे You can give आप दे सकते हैं कोई सलाह disabled people विकलांग व्यक्ति को कोई सलाह दे सकते है Something that कुछ ऐसा की जो की जो है उनकी might help make life better जो उनकी जो है सहायता कर सके और उनके life को जीवन को और अधिक बहतर बना सके क्या ऐसी कोई जो है सलाह आप देंगे तो अब Stephen Hawking क्या कहते हैं इसको देखिए They should concentrate on what they are good at They माने way उन्हें concentrate करना चाहिए Should माने चाहिए concentrate माने ध्यान लगाना चाहिए On what उसकाम पर जो they are good at जिसकाम में way अच्छे है Good at माने अच्छे आर माने है दे माने way उसकाम पर उन्हें ध्यान लगाना चाहिए The half hour was up आधा घंटा जो है Was up माने बीत गया था Half hour माने आधा घंटा बीत गया था I think मैं समझता हूँ कि I have annoyed you enough Enough माने काफी you माने आपको annoyed माने क्रोधित किया है मैं समझता हूँ कि मैंने आपको काफी अधिक क्रोधित किया है तो I said मैंने कहा greening माने मुश्कुराते हुए मैंने मुश्कुराते हुए कहा और thank you far और धन्यवाद दिया उसकी time देने के लिए जो है और I touched his shoulder and wheeled out into the summer evening Touched माने चूना मैंने चूआ His shoulder माने उनका कंधा मैंने चूआ and or wheeled out और wheeled out मतलब अपनी जो wheelchair थी उसको ढखेलते हुए मैं चला गया है बाहर चला गया है into the summer evening गर्मी की साम में तो ये जो है फिर्दोश कांगा लेखक है और ये जो लिया गया है heaven on wheel से लिया गया है ये कहानी तो बच्चों ये इसका दूसरा part जो है समाप्त हुआ हिंदी अनुवाद इसका मैं समस्ता हूँ आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा अगर नहीं आया तो इसको दो बार तीन बार देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा तो इस वीडियो को लाइक करिए ज़्यादा ज़्यादा सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए जो है और बच्चों तक पहुशाइए अधिक से अधिक बच्चे जुड़ें इन वीडियों को देखें और उनसे लाब उठाएं धन्यवाद